हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत किए गए अपराध और उन अपराधों के लिए क्या सज़ा होती है उनके बारे में। भारतीय दंड संहिता में कुल मिलाकर 511 धाराएं हैं। इन 511 धाराओं में कुछ धाराओं में अपराध की परिभाषा दी गई है और कुछ धाराओं में इन्हीं अपराधों के बारे में दी जाने वाली सज़ा का प्रोविज़न किया गया है। तो आज की इस वीडियो में हम इन सभी 511 धाराओं के बारे में नहीं जानेंगे, बल्कि हम उन धाराओं के बारे में बात करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा चर्चा में रहती हैं। सबसे पहले बात करते हैं dhara 166A के बारे में, जो कि बात करती है एक लोक सेवक के यानी कि गवर्नमेंट के अंदर काम करने वाले व्यक्ति की। अगर उसके द्वारा law के आदेश के अनुसार अगर वो कोई आ, अगर कानून के आदेश के अनुसार अगर उसका उल्लंघन करता है तो उस लोक सेवक को कम से कम एक साल के लिए कारावास या फिर जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता है। ये अपराध असंज्ञेय अपराध की कैटेगरी में आता है। dhara 166A जमानती अपराध होता है, जिसमें कि अभियुक्त को जमानत में रिहा किया जा सकता है। dhara 166A के अंतर्गत आने वाले सभी मामलों की सुनवाई फर्स्ट ग्रेड मजिस्ट्रेट के कोर्ट में होती है। अब बात करते हैं धारा 326 ए के बारे में, जो कि बात करती है तेजाब की। अगर कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के शरीर पर या बॉडी के किसी एक पार्ट पर तेजाब फेंकता है और गंभीर रूप से उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है तो ऐसे व्यक्ति पर धारा 326 ए के तहत मामला दर्ज किया जाता है और दोषी पाए जाने पर 10 साल से लेकर आजीवन कारावास तक की सज़ा दी जाती है और 10 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया जाता है। धारा 326 ए एक संज्ञेय अपराध की कैटेगरी में आता है। 326 ए आजमानती अपराध होता है, जिसमें कि अभियुक्त को जमानत कोर्ट के विचार करने के बाद ही मिलती है। धारा 326 ए के अंतर्गत आने वाले सभी मामलों की सुनवाई सेशन कोर्ट में की जाती है। अब बात करते हैं धारा 326 बी की, जो कि अपनी इच्छा से तेजाब फेंकता है या फिर फेंकने की कोशिश करता है। जब कोई व्यक्ति अपनी इच्छा से किसी दूसरे व्यक्ति पर तेजाब या फिर कोई जलनशील पदार्थ फेंकता है या फिर फेंकने की कोशिश करता है तो ऐसे व्यक्ति पर धारा 326 बी के तहत मामला दर्ज किया जाता है। अगर इसमें दोषी पाया जाता है वो व्यक्ति तो पाँच साल से लेकर उसे सात साल तक का कारावास होगा और उस पर जुर्माना भी लगाया जाएगा। धारा 326 बी एक असंज्ञेय अपराध होता है। धारा 326 बी आजमानती अपराध भी है, जिसमें कि अभियुक्त को जमानत कोर्ट के विचार करने के बाद ही मिलती है। धारा 326 बी के अंतर्गत आने वाले सभी मामलों की सुनवाई सेशन कोर्ट में की जाती है। अब बात करते हैं धारा तीन सौ चौवन की, जो कि स्त्री की लज्जा भंग करने के इरादे से उस पर हमला करना या फिर कोई आपराधिक बल का प्रयोग करना।
अगर कोई किसी स्त्री की लज्जा भंग करने के इरादे से उस स्त्री पर हमला करता है या फिर आपराधिक बल का प्रयोग करता है तो ऐसे में उस व्यक्ति के खिलाफ धारा तीन सौ चौवन के अंतर्गत मामला दर्ज किया जाता है और दोषी पाए जाने पर एक साल का कारावास जो कि बढ़ाकर पाँच साल तक भी हो सकता है और जुर्माने से भी दंडित किया जाता है। धारा तीन सौ चौवन एक असंज्ञेय अपराध की कैटेगरी में आता है। आजमानती अपराध होने के कारण अभियुक्त को जमानत कोर्ट के विचार विमर्श करने के बाद ही मिलता है। धारा तीन सौ चौवन के अंतर्गत आने वाले सभी मामलों की सुनवाई मजिस्ट्रेट के यहाँ पर होती है। चलिए अब बात करते हैं धारा तीन सौ चौवन ए के बारे में। अगर कोई व्यक्ति किसी स्त्री से शारीरिक संबंध बनाने की इच्छा प्रकट करता है जो कि उस महिला की इच्छा के विरुद्ध होता है, या फिर ऐसा करने का अनुरोध करता है, या ऐसे करने की मांग रखता है, या फिर उसको कोई अश्लील साहित्य दिखाने की कोशिश करता है, तो ऐसे व्यक्ति को धारा तीन सौ चौवन ए के तहत बुक किया जाता है और दोषी पाने पर उसे पाँच साल का कारावास से दंडित किया जाता है। और धारा तीन सौ चौवन ए एक आजमानती अपराध है और इसके अंतर्गत आने वाले सभी मामलों की सुनवाई मजिस्ट्रेट के कोर्ट में होती है। अब बात करते हैं धारा तीन सौ चौवन बी के बारे में। अगर कोई पुरुष किसी स्त्री को सार्वजनिक जगह पर निर्वस्त्र यानी कि उसके कपड़े उतारने की मंशा से उस पर हमला करता है या फिर आपराधिक बल का प्रयोग करता है तो उस व्यक्ति के खिलाफ धारा तीन सौ चौवन बी के तहत मामला दर्ज किया जाता है। दोषी पाए जाने पर उस पर तीन साल का कारागार से दंडित किया जाएगा या जो कि बढ़ाकर सात साल तक हो सकता है और जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। ये एक संज्ञेय अपराध की श्रेणी में आता है। धारा तीन सौ चौवन बी आजमानती अपराध है। धारा तीन सौ चौवन बी के अंतर्गत आने वाले सभी मामलों की सुनवाई मजिस्ट्रेट के कोर्ट में होती है। अब बात करते हैं धारा तीन सौ चौवन सी के बारे में। किसी निजी कार्य में लगी हुई कोई स्त्री को एकटक देखना या फिर उसका चित्र खींचना यानी कि फोटोग्राफी करना, उस फोटो को प्रसारित करना, तो उस व्यक्ति के खिलाफ धारा तीन सौ चौवन सी के तहत मामला दर्ज किया जाएगा और पहली बार दोषी पाए जाने पर उस व्यक्ति को एक साल तक का कारावास की सज़ा से दंडित किया जाएगा, जो कि बढ़ाकर तीन साल तक हो सकता है और जुर्माना भी लगाया जाएगा। पहली बार अपराध करने पर दोषी को जमानत पर रिहा भी किया जा सकता है, लेकिन अगर दूसरी बार दोषी पाया जाता है तो ऐसे व्यक्ति को तीन साल का कारावास और जो कि बढ़ाकर सात साल तक हो सकता है और जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। ये एक असंज्ञेय अपराध की कैटेगरी में आता है, यानी कि आजमानती अपराध है। धारा तीन सौ चौवन सी के अंतर्गत आने वाले सभी मामलों की सुनवाई मजिस्ट्रेट के कोर्ट में होती है। अब बात करते हैं धारा तीन सौ चौवन डी के बारे में, यानी कि किसी का पीछा करना। अगर कोई पुरुष किसी स्त्री का पीछा उसकी मर्जी के खिलाफ करता है और उसके मना करने के बावजूद भी उसका बार-बार पीछा करता है या उसे संपर्क करने की कोशिश करता है।
या फिर उस स्त्री को इंटरनेट का उपयोग करके ईमेल भेजता है या फिर किसी दूसरे इलेक्ट्रॉनिक ज़रिए से उसको मैसेजिंग करता है या मॉनिटरिंग करता है, तो ऐसे व्यक्ति के खिलाफ धारा तीन सौ चौवन डी के अंतर्गत मामला दर्ज किया जाता है और दोषी पाए जाने पर एक साल तक का कारावास, जो कि बढ़ाकर तीन साल तक हो सकता है, और उस पर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। धारा तीन सौ चौवन डी एक संज्ञेय अपराध की कैटेगरी में आता है। ये एक आजमानती अपराध है। धारा तीन सौ चौवन डी के अंतर्गत आने वाले सभी मामलों की सुनवाई मजिस्ट्रेट के यहाँ पर होती है। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो आईपीसी के कुछ महत्वपूर्ण धाराओं के ऊपर। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.